ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज जैसे सीवियर टॉपिक्स आप सभी लोगों के ना सिर्फ एग्जाम बट आपके लाइफ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इनके बारे में हमको पता हो। क्या आप जानते हैं कि 2030 तक 40% electricity generation by non fossil fuels का टारगेट इंडिया ने कमिट किया हुआ है, सेट किया हुआ है, जिसकी तरफ हम बहुत जल्दी पहुंचने भी वाले हैं, क्योंकि लगभग 2022 के डेटा के अकॉर्डिंग हमने 175 गीगावाट जनरेशन जो है वो इसी तरीके से किया है और इसमें 100 गीगावाट का जो कंट्रीब्यूशन है वो आया है सोलर एनर्जी से। हमारे देश की जो ज्योग्राफी है वो बहुत ज़्यादा सूटेबल है सोलर एनर्जी का अगर हम लोग प्रभाव देखें तो, और इसी वजह से हमारे देश के अंदर जो भडला सोलर प्लांट है, आप जानते हो कि वो दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट है। वैसे इसी के साथ साथ international solar alliance करके एक टॉपिक है जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काफ़ी बार क्वेश्चन इस पर बन चुका है और हर साल रिपीट भी होता है। तो सोलर एनर्जी हो गया या आईएसए हो गया, इस टॉपिक को आज अच्छे से रिवाइज करने वाले हैं क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड आप लोगों के पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट यूनिट में डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए आइए आज इनको डीप में डिस्कस करती हूँ 10 मिनट के अंदर क्या-क्या आपको रिवाइज करना है वो भी आप लोगों को बताती हूँ। सबसे पहले तो आप देखो कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आप लोगों को यहाँ पर बोला है कि आईएसए के बारे में कौन-कौन से स्टेटमेंट्स यहाँ पर सही है। वीडियो के अंत में आप लोगों को सब समझ में आ जाएगा कि कौन-कौन से सही है कौन-कौन से नहीं, क्या-क्या चीज़ें याद करनी है। उसमें सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आईएसए की फुल फॉर्म क्या है। आईएसए का जो हेडक्वार्टर है इंडिया के अंदर है गुरुग्राम, हरियाणा के अंदर, यानी अपना एनसीआर पे। कब बना था? 2015 में नवंबर 30 को ये बना था। कोइंसिडेंस है कि नवंबर 30 को ये वीडियो मैं शूट कर रही हूँ, क्या कोइंसिडेंस है देखो। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी और फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है दोनों ने मिलके इसे बनाया, यानी इसे बेसिकली चेयर किया। गोल इसका ये है कि जो फॉसिल फ्यूल्स का कंजम्पशन है उसे हम रिड्यूस करें ताकि हम लोग रिन्यूएबल रिसोर्सेज के तरफ बढ़ सके। अगर बात किया जाए तो efficient consumption of the energy and solar energy का इस्तेमाल करके हम लोग फॉसिल फ्यूल्स का यूज कम कर सके, ये इसका ऑब्जेक्टिव रहा है। ये जो है ये ट्रीटी बेस्ड है। अच्छा सवाल यहाँ पर बन सकता है कि it's a treaty based intergovernmental organisation जो कि फ्रांस और इंडिया ने मिलकर बनाई है। ये सब चीजें आप लोगों को याद रखनी है। 2016 के अंदर इसकी सिग्नेचर ओपन हुए थे मोरक्को के अंदर।
102 कंट्रीज ने ज्वाइन किया था इस अग्रीमेंट को। अब पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट जो आप लोगों का यूनिट है ना, इस यूनिट के अंदर आप लोगों के कन्वेंशंस एंड प्रोटोकॉल से हर बार सवाल बनता है। इस एटीएम सीरीज में मैं सारे कन्वेंशंस एंड प्रोटोकॉल्स आप लोगों के लिए एक ही वीडियो में लाऊंगी पूरी क्रोनोलॉजी में, सो दैट आपको ये सारे याद भी हो जाए, क्योंकि डायरेक्ट आपके दो नंबर यहाँ से बनते हैं। अब अगर मैं बात करूँ तो इस एलियंस को हम एक और नाम से जानते हैं I A S P A, that is International Agency for Solar Policy and Application. ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। अगर मैं मेंबरशिप एलिजिबिलिटी की बात करूं तो देखो पहले ऐसा था कि जो भी फुल्ली या पार्शली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन वाली जो आप लोगों की कंट्रीज हैं वो आनी चाहिए। 2020 में इसमें थोड़ा सा अमेंडमेंट किया गया और सारे के सारे यूएन स्टेट्स जो हैं वो आ सकते हैं। और उसके बाद में हमने और देखा कि जितने भी यूएन, बल्कि आप लोगों के सारे के सारे यूएन को आ जाना चाहिए था, जो भी यूएन के स्टेट्स हैं वो आए नहीं हैं, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो अभी तक सारे आए नहीं हैं, but yes Tropic of Cancer and Capricorn के अराउंड वाली सारी कंट्रीज जो है वो इसके लिए आपके मेंबरशिप के लिए एलिजिबल हो जाती है। 120 कंट्रीज हैं जिसमें से 104 ने साइन और रैटिफाई किया हुआ है, 16 ने सिर्फ साइन किया, अभी तक रैटिफाई नहीं किया है, जिसमें पाकिस्तान और चाइना इंक्लूडेड नहीं है। देख सकते हैं आप, पाकिस्तान और चाइना इसमें इंक्लूडेड नहीं है। तो इनका ये है कि सन को और ज़्यादा ब्राइटर बनाए, यही इसका विजन है और आपसे एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। मिशन की अगर हम बात करें तो every home no matter how far away will have a light at their place, ये इसका जो है वो मिशन है, मोटिव है। अगर मैं बात करूँ तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 7 और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 13 अचीव करना इनका टारगेट है। और अब आपका टारगेट ये है कि कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि सातवां और तेरहवां सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या कहता है। अगर मैं बात करूँ तो चेयरपर्सन की बात की जाए तो प्रेसिडेंट कुल मिला के हमारे जो है वो है इंडिया के मोदी जी, और जो वाइस प्रेसिडेंट है, जो को प्रेसिडेंट है वो फ्रांस से यहाँ पर हमेशा आते हैं। आई मीन उनके मोदी जी के देखरेख में आया था, तो प्रेसिडेंट इंडिया का रहता है और को प्रेसिडेंट जो है वो फ्रांस के रहते हैं। इसके अलावा 8 वाइस प्रेसिडेंट होते हैं जो 4 रीजन को रिप्रेजेंट करते हैं, एशिया एंड पैसिफिक रीजन के अंदर जिसमें बांग्लादेश और आप लोगों का टुवालू होता है, फिर आपका अफ्रीका आता है और उसके बाद में यूरोप एंड अदर कंट्रीज भी आते हैं जिसमें डेनमार्क, स्वीडन जो आपकी एनएसडी कंट्रीज है वो, और आप लोगों का लैटिन अमेरिका भी आते हैं, कैरेबियन रीजन जो है उनकी तरफ से भी आता है, तो वेनेजुएला वहाँ पे आपका स्टेटेड रहता है। अगर बात किया जाए तो आप लोगों को जैसे मैंने बताया कि यहाँ पर 40% नॉन फॉसिल फ्यूल से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना चाहते हैं, 2030 का ये हमारा टारगेट है, जिसमें सोलर एक्सेस सबसे इंपॉर्टेंट है। 30 से 35% एमिशन इंटेंसिटी को हम रिड्यूस करना चाहते हैं 2030 तक। अगेन 2022 तक 100 गीगावाट जो है वो हम जनरेट कर चुके हैं सोलर एनर्जी के कंट्रीब्यूशन से, और 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हम लोगों को अचीव करने हैं, ये भी हमारा टारगेट है।
अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो देखो प्राइमरी फोकस जो है वो है कि कैसे सोच आपकी जो सोलर पावर है इसका हम यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, क्योंकि हमारे स्टेट में या हमारे कंट्री में तो बहुत ही ज़्यादा स्कोप है इस चीज़ का। अगर मैं बात करूँ तो इसका ग्लोबल इम्पैक्ट ये है कि क्लाइमेट चेंज जो है उससे हम बच सकते हैं, लो कार्बन ग्रोथ आप लोगों का जो है वो यहाँ पर हम लोग अचीव कर सकते हैं, एक तरीके के सस्टेनेबल प्रोडक्ट के ऊपर हम लोग जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आईएसए के अंडर ही आपके मेजर्स में बनाई गई है। इस वक्त अगर मैं बात करूँ तो हमारा 2022 से 100 गीगावाट हो चुका है। जून 2023 के अकॉर्डिंग अगर मैं अचीवमेंट की बात करूँ तो 70.10 गीगावाट हम लोगों ने जो है वो ऑलरेडी इसमें अचीव कर लिया है। जितने अभी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं उसमें 55.60 गीगावाट हम लोग जो है वो कैपेसिटी अचीव कर लेंगे। ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन आपका चल रहा है। बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, जैसे आप लोग जानते हो एग्रीकल्चर के अंदर हमारा यूज़ होने लगे हैं, रूफ पे अभी लगने लगे हैं, हमारे घर के छतों पे भी लगने लगे हैं। इस तरीके से हीटिंग एंड कूलिंग सिस्टम्स हमारे बनने लगे हैं, ई मोबिलिटी के ऊपर आ गया है, फाइनेंस एट स्केल के ऊपर आने लग गया है, आप लोगों की सोलर के पीवी सेल्स जो है वो आने लगे हैं वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर। देन अगर मैं बात करूँ तो ग्रीन हाइड्रोजन डेवलपमेंट पे आ गया है, सोशल आपके सोलर पार्क्स बनने लग गए हैं, मिनी ग्रिड्स लगने लग गए हैं और बहुत स्केल लेवल पे बनने लग गए हैं। बहुत सारे कोलैबोरेटिव आप लोगों के इनिशिएटिव्स एंड स्टार्टअप्स हैं जो इस पर काम कर रहे हैं। सोलर फॉर शी हो गया, आईएसए केयर हो गया, ग्रीन हाइड्रोजन इनोवेशन सेंटर हो गया, one sun one world one grid, इस तरीके से advisory group, corporate advisory group, global solar facility हो गया, एक्स स्टार्टअप चैलेंज हो गया, इसके अलावा स्टार सी हो गया, that is solar technology application resources centre. तो आपके बहुत कुछ है जो यहाँ पर चल रहा है। जैसे इसमें अगर मैं बात करूँ तो देखो सबसे ज़्यादा ऑनगोइंग में न्यूज़ में जो रहे थे उनके ऊपर हम लोग बात कर सकते हैं। हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने इसे लॉन्च किया था, one sun one world one grid. वैसे भी आपको पता है मोदी जी को वन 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 वाला बहुत पसंद आता है, तो इसका भी यही काम है। जितने भी आईएसए मेंबर कंट्रीज़ हैं वो सारे के सारे साथ में आएंगे और क्रॉस बॉर्डर ट्रांसमिशन जो है वो करेंगे और एक ही ग्रिड बनाने की हम लोग कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ सोलर फॉर शी भी आया, ये जो है जेंडर इक्वलिटी को रिलेट करता है आप लोगों के इस मिशन से। तो आप देख सकते हो कि हर तरीके से किस तरीके से हम सस्टेनेबिलिटी पे आ सकते हैं। तो आप लोगों का जो जेंडर इक्वलिटी वाला गोल है दैट इज सेवन गोल, आपका goal number seven, goal number I mean five goal, goal number seven, goal number thirty, और इसके अलावा आपका पॉवर्टी हो गया, वेलबींग हो गया, एजुकेशन हो गया, आपका, अ, वाटर एंड सैनिटेशन हो गया, सभी के सभी गोल्स को रिलेट करता है ये आपके सोलर एनर्जी के साथ में। अगर बात की जाए तो इसके अलावा भी और बहुत सारे आप लोगों के स्टार्टअप्स हैं एंड इनिशिएटिव्स हैं जो चल रहे हैं, वो भी मैंने इस पीडीएफ में रखे हैं। आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो मैंने आप लोगों से डिस्कस किए। पीडीएफ आपको JRFAdda एप्लीकेशन पर मिल जाती है, जैसे कि आप लोग जानते ही हो। होमवर्क क्वेश्चन आपके सामने एक्चुअली दो होमवर्क क्वेश्चन हो गए हैं, जो सबसे पहले दिखाया वो और एक आप लोगों का ये होमवर्क क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपका आईएसए के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, सेवन गोल और थर्टीन गोल। एक्चुअली में जो आप लोगों के सारे के सारे गोल्स हैं सबका आपको मुझे बताना है। पहले तो कितने गोल्स हैं और सबका आपने क्या ट्रिक बना रखी है ये ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा मैं आप लोगों से एक और सवाल पूछना चाहती हूँ। हमारे लिए ये क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट होते हैं। आ, ऐसी कौन सी कंट्री है जो सबसे पहले कार्बन न्यूट्रल कंट्री बनी?
कौन सी ऐसी कंट्री है जो कार्बन न्यूट्रल बन चुकी है? ठीक है, सबसे पहले कौन सी बनी थी और अभी तक और कितनी बन चुकी है, ज़रा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलूंगी आप लोगों से ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के अंदर। उम्मीद करती हूँ सीरीज़ पसंद आ रही होगी। पसंद आ रही है तो लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Take care and stay tuned for more such videos. Subscribe to JRFAdda.